हाई गाईज दिस रज्जु पेस आज मैं बहुत ज़्यादा नाराज हूं तुम सबसे अगर मैंने तुमारे कमेंट के रिपलाई में बोल दिया है ये कि इस पर विडियो आएगा थोड़ा वेट करो तो तुम लोग भरोसा क्यों नहीं करते हो या बार बार पूछते रहते ह काब आएगा तुमारे जैसी और काफी लोगों ने कमेंट किया हुआ है उनको भी तो एंसर करना पड़ेगा न क्यों लोगों कभी ऐसा ना लगे कि मैं तुम सबसे दूर हूँ तुमारी कमेंट से मुझे फर्क नहीं पड़ता इसलिए मैं हर एक कमेंट का रिपलाई करता ह भले ही देर क्यों ना हो जाए ताकि तुम सब मुझसे connected महसूस करो मैं तुम सबसे अलग नहीं हूँ तुम सबके साथ मैं भी इस परिवार का हिस्सा हूँ इसलिए बिलगुल भी फिक्र ना करते हुए कमेंट में क्वेशन पूछ के छोड़ दो वीडियो आ जाएगा आज जब इनफिनिटी वर में अपने नैनोटेक सूट पहनता है तब उसका एडित चश्मा कहा गायब हो जाता है तो देखो इसका अंसर बड़ा ही सिंपल है एडित भी नैनोटेक से ही बना हुआ है इसलिए उसका सूट अप होते ही वो चश्मा सूट में ही डिजॉल्व हो जा है इस टाइम उस कैप्टेन का खून बिलकुल करम है एक के बाद एक मिशन को पूरा करना दुश्मनों का सफाया करना ये सबसे उसका हैंट टू हैंट काफी अच्छा मेंटेंड है वही फिर्चर वाला कैप्टेन 5 साल तक बैट कर लोगों को सिर्फ अपनी जिंदगी के द दास्तान सुनाया है या फिर किसी और की दास्तान सुनी है जिस वज़े से उनका experience भी धीरे धीरे कम हो गया था एंड वो खुद के ही पांच्ट वर्जिन को हराने में नाकाम्याब हो जाता है नेक्स्ट क्वेशन है आरियन भाई का वैसे भाई ने दो क्वेशन पूछा है जिसमें से पहला है कि थौर को कैसे पता नहीं था कि स्ट्रॉम ब्रेकर ही इटर्निटी की चाबी है और दूसरा क्वेशन है क्या थौर इटर्निटी से आरियन वैन को वापस ला सकता है तो देखो पहला क्वेशन यानि थौर को कैसे पता नहीं था कि स्ट्रॉम ब्रेकर ही Eternity का चाबी है इसका मेन वज़ा ये हो सकता है कि Bifrost ही एक लोता रास्ता था Eternity तक जाने का तुम देख सकते हो Eternity के ऊपर जो symbol बना हुआ होता है वैसा ही same symbol Bifrost भी बना देता है ऐसे symbols को Celtic knots कहा जाता है अब क्योंकि थोर ने बहुत पहले ही Bifrost पूल को तोड़ दिया था इसलिए Eternity तक जाने का कोई दूसरा option नहीं था बट Love and Thunder में गौर नहीं ये पता लगाया कि Eternity का चाबी तो Bifrost है अगर स्ट्रॉम ब्रेकर Bifrost को समन कर सकता है इसका मतलब वो Eternity के दुआर को भी खोल सकता है वही पर थोर ने कभी इस बारे में Eternity सिर्फ उसी की मांग पूरा करता है जो उस तक पहले पहुंचता है अब एक last question डोरी मॉन के तरफ से भाई ने पूछा है